हेलो, नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और बारिश का सीज़न शुरू हो गया है और अभी एक दो दिन बारिश पड़ी है, ज़्यादा तेज़ भी नहीं पड़ी, हल्की सी पड़ी थी। और छत पे गमले काफ़ी हैं तो गमलों के बीच में थोड़ी गंदगी होगी। तो आज मैं इस ब्लॉग में ना थोड़ी छत पे गमलों की सेटिंग कर रही हूँ, जुगाड़ कर रही हूँ। थोड़ी सी फट्टी वगैरह पड़ी थी जो जब घर बना था तो तब की, तो उन्हें ही मैं इनके ईंटों के ऊपर लगा के इनके ऊपर गमले रखूँगी ताकि इनके नीचे पानी ना स्टोर ना हो और छत को भी नुकसान ना हो और ये मेरे पौधे भी ठीक चलें, क्योंकि इनके भी बारिश लगना ज़रूरी है। तो बस आज के व्लॉग में यही मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैंने अपना गार्डन को थोड़ा सा मेंटेन किया है। हालांकि मैंने गमलों पे अभी पेंट वगैरह नहीं किया है क्योंकि अभी बारिश का मौसम है, फिर ये सब एक जैसे हो जाएंगे, तो पेंट तो मैं इन पे थोड़ा बाद में ही करूँगी। अभी तो बस ऐसे ही सेटिंग कर रही हूँ सबकी अच्छे से। अब बहुत सारे गमले इकट्ठे हो रखे हैं और ये काम मैंने पायल ने मिलके किया है, थोड़ी बहुत मदद कहीं कहीं रेनू ने भी की है, लेकिन रेनू अपना काम कर रही थी तो मैं और पायल ही लगे हुए थे इसमें। और एक काम आपको मतलब ऐसा करना ही चाहिए जिसमें आपको खुशी मिले। मैं घर का कितना भी काम करती हूँ और या वीडियो बनाती हूँ या कुछ भी करती हूँ, लेकिन मुझे पौधों की देखभाल करना, पौधे लगाना, ख़रीदना, इन मतलब इन्हें मेंटेन करके रखना बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब आप ये समझ लीजिए कि मेरा ये पसंदीदा काम है जिसको मैं करती हूँ अपनी खुशी के लिए। और कई बार तो इतने सारे पौधे हो रहे हैं, कई बार <laughs> बोलते हैं बच्चे मम्मी इतने ज़्यादा पौधे कर दिए छत पे, लेकिन मेरा मन ना फिर भी करता रहता है और पौधे ले लूँ और पौधे ले लूँ। और मैं अपने पौधों में कौन सा खाद वगैरह लगाती हूँ, एक दिन मैं आपके लिए इसकी भी वीडियो बनाऊंगी मैं कौन कौन सा खाद लगाती हूँ। कुछ खाद ऐसे हैं जो मैंने मार्केट से ख़रीदे हैं और कुछ ऐसे हैं जो मैं घर में ही तैयार करती हूँ। एक तो मैं जो किचन का वेस्ट निकलता है उसी से बनाती हूँ, आप लोगों ने देखा भी होगा कि मैं kitchan west se kese खाद बनाती हूँ, उसकी एक वीडियो भी है मेरे channel पे। और अभी आपको मैं इसके वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगी उस वीडियो का, तो आप देख सकते हैं कि kitchan west se kese खाद बनाते हैं। और ये बस मैं जुगाड़ ही किया है सब चीज़ों का, नहीं तो सोच तो रही थी कि स्टैंड बनवाऊंगी, लेकिन अभी स्टैंड नहीं बनवा रही हूँ, कुछ दिन बाद देखूंगी। लोहे के स्टैंड बनते हैं गमले रखने के, तो वो बनवाऊंगी। अभी फ़िलहाल तो मैं जुगाड़ करके रख रही हूँ ताकि नीचे छत पर नुकसान ना हो, ज़्यादा सिल्लन वगैरह ना आए। और अगर आपके यहाँ भी कोई तख्ते या फट्टी वगैरह पड़ी है तो उस तरह आप भी ऐसे जुगाड़ करके अपने गमलों को सेटिंग कर सकते हैं।
और अभी वीडियो के एंड में ना मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे ये जो kitchan west में से मैंने एक महीने के आसपास हो गया, तब kitchan west से मैंने बनाया था खाद। अभी आपको जो पीछे एक बड़ा गमला दिखाई दे रहा होगा, उसी में मैं बनाती हूँ, वेस्ट डालती रहती हूँ और खाद बनता रहता है। तो अभी मैं आगे वीडियो में दिखाऊंगी उसकी अपडेट भी कि वो एक महीने में कितना कंपोस्ट हो गया है। और तो आप भी वैसे ही बना सकते हैं, वीडियो देख लेना, लिंक मैं ज़रूर दूंगी। और ये जो मैं हाथ में पौधे ले रही हूँ इस समय, ये छोटे छोटे, ये सब मैंने कटिंग से ग्रो करे हैं छोटे गमलों में। पौधों मेरे गार्डन में बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनकी कटिंग ग्रो हो जाती है, तो वो मैं छोटे छोटे जब उनकी कटिंग करती हूँ तो उस कटिंग को भी छोटे गमलों में लगा देती हूँ, तो वो भी एक पौधे का रूप ले लेते हैं। और बहुत सारे मैं दे भी देती हूँ जब भी कोई मांगता है कि कोई आपके पास एक्स्ट्रा पौधे हैं, तो मैं जो कटिंग से ग्रो होने वाले हैं वो सबको दे भी देती हूँ। ऐसा नहीं है कि भाई ये तो अगर आप लगाएंगे तो इससे तो प्रकृति को और फ़ायदा ही होगा, और ज़्यादा भी नहीं तो पाँच सात पौधे तो हम सबको लगाने ही चाहिए। और ये जो छोटे छोटे से गमले थे वो मैं इधर रख दूँगी अंदर, क्योंकि अभी इतनी तेज़ धूप पड़ रही है, पौधे बहुत ज़्यादा जल्दी झुलस जाते हैं। दिन में दो बार पानी लगाना पड़ता है, सुबह और शाम, तब जाके कहीं ये टिक पा रहे हैं। और कई पौधे तो मेरे झुलस ही गए हैं जो जिनकी नरम पत्ती थी। और कुछ ऐसे पौधे हैं जो बिल्कुल छाँव में ही पनपते हैं, तो वो मैंने छाँव में रख रखे हैं। उन्हों तो उन्हें तो एक भी दिन धूप में अगर रख दूँगी तो वो उनकी पत्तियाँ बिल्कुल ऐसी हो जाएंगी जैसे किसी ने जला दी हों। तो इसलिए मैंने वो तो अलग ही रख रखे हैं, वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगी। और ये मेरे क्रसुला के पौधे हैं, जेड प्लांट, ये मैंने चार पांच गमलों में लगा रखा है। और ये मैं किसी से कटिंग लेके आई थी, वो मैंने लगाई थी कटिंग। इसकी भी वीडियो है मेरे plant care वाली प्लेलिस्ट में, तो आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। और ये तुलसी माता है। अब ऐसे ही, क्योंकि ना एक रखने के बाद पता चलता है ये यहाँ सेट नहीं बैठ रहा, यहाँ दूसरा रखो, तो इस काम में मुझे लगभग दो से तीन घंटे लग गए। लेकिन अब अच्छा लग रहा है गार्डन, थोड़ा सा बिखरा बिखरा सा नहीं लग रहा और सेट लग रहा है पूरा। और पायल ने भी बहुत मदद करी मेरी, जब तक मैं काम करती रही पायल मेरे साथ ही रही। हालांकि बच्चों को इतना ज़्यादा पसंद नहीं है gardening, ये मेरा ही शौक़ है। मना तो नहीं करते हैं करने के लिए, लेकिन हाँ ये है भाई बच्चे टाइम नहीं दे पाते क्योंकि उनका अपना भी काम है, वो खुद की अपनी पढ़ाई लिखाई में इतने बिजी हैं कि वो इन एक्स्ट्रा चीज़ों को। लेकिन कई बार अगर मैं नहीं होती तो बच्चे बिना कहे पानी वगैरह लगा देते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई मैं नहीं हूँ तो सूख जाएंगे पौधे, ऐसा नहीं है, बच्चे पानी वगैरह लगा देते हैं अच्छे से।
और जो खाली गमले होते रहते हैं वो एक साइड रखती रहती हूँ, जब ज़रूरत पड़ेगी तो उसमें हम नया पौधा ग्रो कर लेंगे। और अभी भी आज जिस दिन मैं ये काम कर रही थी, ये काम वाम करके जब मैं नीचे गई तो माली भैया आ गए, फिर उनसे मैंने कुछ पौधे भी लिए हैं और फिर शाम के समय उनको नए गमलों में ट्रांसफ़र किया। देखो ये यहाँ पे भी मैं एक जुगाड़ से ही स्टैंड सा बना रही हूँ, जिस पे इस पे भी मेरे तीन चार गमले आराम से आ जाएंगे और इसके नीचे सफाई करने में भी आसान रहेगा। नहीं तो क्या होता है, जब सफाई करनी होती है तो ये गमले हटाने पड़ते हैं, फिर सफाई करो, तो इस तरह ना कई गमले टूट भी गए हैं क्योंकि पकड़ के खिसकाते हैं और वज़न हो जाता है गमले में तो वो टूट जाते हैं, तो उससे देखो नुकसान भी है और पौधा भी ख़राब हो जाता है। एक बंदर बहुत नुकसान करते हैं, बंदरों ने कई गमले तोड़ दिए हैं। और ये जो कुछ बड़े-बड़े से गमले थे इन्हें मैंने ना सबको दीवार पे लगा दिया है, जो थोड़े ऊंचे से हो रहे थे, नीचे जगह थोड़ी कम हो रही थी तो इसलिए मैंने सबको इनको लगातार दीवार पर रख दिया है। तो ये थोड़े से यहाँ ग्रो कर लेंगे। और जो ये अभी मैंने गमला रखा है इसमें अपराजिता का पौधा मैंने लगा रखा है, अपराजिता की बेल होती है, ब्लू कलर के बहुत सुंदर से फूल खिलते हैं। और ये गुलाब का पौधा था, इसे मैं साइड में रख आऊँगी। और गुलाब वैसे तो सुंदर लगते हैं लेकिन ना सीजनेबल होते हैं, और मुझे सीजनेबल पौधे बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि एक सीज़न फूल दिए फिर वो पूरा झाड़ का झाड़ खड़ा रहता है। मुझे ना जो ग्रीन हमेशा ग्रीन रहते हैं पौधे वो ज़्यादा पसंद है। मेरे गार्डन में आप देखो सब ग्रीन है, ये बारह महीने हरे ही रहते हैं, तो ये मुझे ज़्यादा पसंद है बजाय फूलों वाले पौधों के, क्योंकि फूलों वाले पौधे तीन या चार महीने फूल देते हैं पूरे साल, फिर वो झाड़ का झाड़ ऐसे ही खड़ा रहता है, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता। और जो हमेशा हरियाली रहते हैं तो वो अच्छे लगते हैं। सुबह सुबह आप आओ, थोड़ी देर गार्डन में बैठो। अब मैं सुबह सुबह यहीं पे एक्सरसाइज करती हूँ तो इतना मन लगता है ना, बिल्कुल बहुत अच्छी सी फीलिंग आती है इन्हें देख के भी, आंखों को अच्छा लगता है, ठंडक सी मिलती है सुबह सुबह ग्रीनरी देख के। और जो कुछ ये एक दो पौधे हैं जो धूप से ज़्यादा जल रहे हैं तो इन्हें मैं बिल्कुल ही छाँव में रख दूँगी, क्योंकि इनकी पत्तियां ना किनारे से थोड़ी ब्राउन होनी शुरू हो गई है, तो इन पे धूप का ज़्यादा असर हो रहा है, तो इसलिए मैं इनको अंदर ही रख रही हूँ। अभी ये रखवाने में रेनू भी मेरी थोड़ी सी मदद कर रही है और पायल भी पूछ रही है गमलों के बारे में, मम्मी ने कहाँ रखूँ, क्योंकि अभी सफाई भी करनी है सारे में, और इस काम में बहुत टाइम लग गया हम तीनों को, लेकिन हाँ थोड़ा सा अच्छा सा हो गया। पर इस पौधे जिसे रेनू लेके जा रही है इसमें भी अपराजिता की बेल लगी हुई है, ये धूप का पौधा है, तो क्योंकि जो फूल के पौधे हैं वो धूप में ही ज़्यादा अच्छे चलते हैं, तो इन्हें मैं धूप में ही रख रही हूँ। अब बस ये तो सेटिंग तो हो गई है लगभग, अब यहाँ पे साफ़ सफाई बची है बस, बाकी तो सब हो गया है।
अभी मैं और रेनू मिलकर अच्छे से यहाँ पे धो देंगे और उसके बाद मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि कौन से पौधे लिए हैं और कहाँ कहाँ सब पौधे रखे हैं और पूरा ये मतलब सेट करने के बाद कैसा लग रहा है गार्डन। फिर आप बताना आपको कैसा लगा। अब मैं आपको दिखा, देखो ये कुछ तो यहाँ पे रख दिए हैं, कुछ यहाँ पे रख दिए हैं छाँव वाले पौधे जो हैं, और कुछ ये बिल्कुल ही छाँव वाले हैं तो ये अंदर जीने में रख दिए हैं। तीन चार गमले ऊपर रखे हैं। अब यहाँ से मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा व्यू है। ये सेटिंग करने के बाद जो बड़े गमले इस साइड रखे हैं और ये आगे इधर मैंने बिल्कुल नहीं छेड़ा है, इधर जैसे रखे थे वैसे ही रखे हैं। इधर मैंने कोई सफाई नहीं की क्योंकि उनमें काफ़ी टाइम लग गया था। और ये ऊपर दीवार पर जो रखे हैं वो पौधे हैं, तो इसमें चंपा के हैं, गुड़हल वगैरह हैं। और ये सारे मैंने इस तरह ये पट्टी लगा के इनके नीचे ईंट रख के इस तरह इनकी सेटिंग कर दी है सबकी। देखो ये कितना प्यारा सा पौधा है, ऐसा ही ये है। और ये छोटे बड़े सब मेरे जितने भी पौधे हैं, जेड प्लांट वगैरह सब मैंने यहीं रख रखे हैं। और snake plant की भी मेरे पास कई वैरायटी हैं, किसी दिन मैं आपको दिखाऊंगी। ये छोटा सा मनी प्लांट है, ये इधर ये है चाइनीज क्या बोलते हैं इसको, एलोवेरा, जो छोटा सा रखा था नीचे। और ये जो नीचे वाली बालकनी है उसमें लगे हुए हैं, ये भी बहुत सुंदर पौधे हैं। और मुझे लगता है मेरे यहाँ पे कम से कम है 110 के आसपास गमले हैं, 110 शायद। अब पौधे तो और छोटे बड़े गमलों में और कितने लगे हुए हैं। ये ये मैंने आज पौधे लिए हैं, ये दस पौधे मैंने आज भैया आगे थे माली, उनसे लिए हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो आ, क्या बोलते हैं इनको, कौन सी बेल है ये, नाम तो मैंने बताया था भैया ने। अभी मैं आपको डफन डफन डेलिया, डफन वेलिया, पता नहीं क्या नाम है इनका। तो ये मैंने उनसे लिए हैं। ये अलग अलग फूल खिलते हैं इन पर बहुत सुंदर से, तो मैंने सोचा चलो ले ही लेती हूँ। तो ये सब मैं इन, और ये चाइनीज प्लांट ना गमला छोटा पड़ रहा था इसे, तो इसे ना मैं अच्छे से इसमें प्लांट कर रही हूँ दूसरे उसमें गमले में। तो जब चल जाएगा इसको थोड़े और अच्छे से गमले में लेकर कर दूँगी। अभी तो मेरे पास ये प्लास्टिक का बड़ा गमला रखा था तो इसी में मैं इसको रिपोर्ट कर रही हूँ।
और ये मट्टी मेरी जो है गमलों में ये सब अच्छे से मिक्स हुई हुई है। इसमें मट्टी है, कंपोस्ट है, थोड़ा सा रेत है, वर्मी कंपोस्ट जो होती है। तो सारे गमलों की मट्टी मेरी ऐसी भुरभुरी होती है, ऐसे चिपचिपी नहीं होती, क्योंकि मैं तीनों चीज़ मिक्स करके जब गमले पौधे लगाती हूँ। तो अभी मैं इसको रिपोर्ट करके इन सबको भी इन्हीं में गमलों में लगा दूँगी जो पौधे मैंने लिए हैं। और अभी जो नीचे रखे हैं वो वो वाले ऐसे ही, वो क्योंकि वो गमलों में लगे हुए हैं, उन वो छोटे गमलों में हैं, उन्हें भी बड़े गमलों में करना है। तो उन्हें मैं अभी मेरे पास गमले नहीं हैं फ़िलहाल, गमले आ जाएंगे तब उन्हें मैं उन्हें भी रिपोर्ट कर दूँगी। और ऐसे देखो कितनी भुरभुरी सी मट्टी है, ऐसे ही आराम से निकल जा रही है। तो इसमें पूरी मट्टी मैं नहीं निकालूंगी क्योंकि ये वेल ड्रेन मट्टी है। तो इसी में मैं ये अपने जो भी पौधे हैं सब पौधे लगा दूंगी इनमें ही। और ये बहुत इजीली निकल जाते हैं, थोड़ा सा हल्का सा कट लगाओ। मैंने सारे ऐसे ही निकाल निकाल के अच्छे से लगा दिए हैं। और इसका नाम है बोगनबेलिया, मैं नाम भूल गई थी, डफन बेलिया कह रही थी, बोगनबेलिया। डफन बेलिया भी एक पेड़ होता है, लेकिन ये बोगनबेलिया है। हाइब्रिड वाली बता रहे थे भैया कि इस पे मतलब छोटे से पे ही फूल आ जाएंगे, ज़्यादा बड़ी आपको नहीं कि झाड़ सा हो जाएगा तब फूल आएंगे। और इसके मैंने पांच कलर लिए हैं, पांच पौधे अलग अलग कलर के, सब पे फूल खिले हुए थे, देख के लिए हैं। कई बार ऐसा ही बोल के जाते हैं अलग अलग कलर खिलेंगे और खिलता एक ही कलर है, लेकिन मैं सब पे फूल थे तो वो चेक करके तब मैंने लिए हैं। तो ये मैंने पांच पौधे लिए हैं उनसे। और ये गमले खाली हो रखे थे, इनके पौधे ना झुलस गए या कुछ हो गया, तो उसकी वजह से फिर मैंने सोचा खाली रखे से तो ठीक है, इनमें पौधे ही लगा दूंगी मैं, तो इसलिए मैंने लिए। और इस गमले की मट्टी थोड़ी सी गीली थी, इसमें पानी लग गया था, लेकिन मैंने इसमें भी आराम से ही लगा दिया है। और जो एक गुलाब का पेड़ लग रहा था इस वाले में, वो मैंने उखाड़ दिया क्योंकि वो अच्छा नहीं लग रहा था। अब कम से कम से कम इस पर ग्रीनरी दिखेगी और फूल भी आ जाएंगे, तो इसलिए मैंने इसी वाले में ये लगा दिए हैं। पांचों पौधे मैंने इनमें लगा दिए हैं। और जो चाइनीज वो था एलोवेरा, वो भी शिफ्ट कर दिया दूसरे गमले में। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी इसके बाद कि वो कंपोस्ट जो मैं बनाती हूँ kitchan west से, उसको कैसे बनाते हैं और यह मेरी कैसी बनी है। एक महीना पहले मैंने इस गमले में डाला था, अब मैं दूसरी बाल्टी में इकट्ठा कर रही हूँ वेस्ट। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। देखो मैं पूरा किचन का वेस्ट डालती थी इसमें पूरा, देखो ये पूरी मट्टी बन गई है। मैं आपको दिखा रही हूँ अच्छे से, देखो भुरभुरा हो गया है सारा, छिलके वगैरह जितने भी थे सब घुल गए हैं इसमें।
आम आम के छिलके, आम के वो सब मैं इसी में डाल देती, तरबूज के छिलके। देखो ये आम की गुठली मैं अभी आपको दिखाऊंगी, सब छोटे छोटे हो गए हैं। अब ये मैं जो पत्ते लिकड़े हैं ना गार्डन में से, वो भी इसमें ही डाल दिए मैंने ऊपर से, क्योंकि इसमें काफ़ी जगह हो गई थी, और इसको फिर से ढक दिया है।